नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
केंद्र ने Jharkhand को जारी किया 5000 टन अनाज, मिलेगी राहत। केंद्र सरकार ने Jharkhand को 5000 मीट्रिक टन अनाज जारी कर दिया है। इसके बाद से राज्य में राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा कानून के तहत आच्छादित दो करोड़ चौंसठ लाख लाभुकों के बीच अगस्त का अनाज वितरण शुरू हो गया है। Jharkhand में दो करोड़ चौंसठ लाख लाभुकों के बीच हर माह 145 मीट्रिक टन अनाज का वितरण होता है, लेकिन अगस्त से लगभग सवा करोड़ लोगों के बीच अनाज नहीं बंट रहा था, क्योंकि केंद्र ने राज्य को चौहत्तर हजार मीट्रिक टन अनाज का आवंटन रोक दिया था। इस वजह से अगस्त में एक करोड़ पच्चीस लाख से ज़्यादा लाभुकों को अनाज नहीं मिला। केंद्र का दावा था कि Jharkhand को हर माह आवश्यक अनाज आवंटित किया गया, लेकिन चौहत्तर हजार मीट्रिक टन अनाज का राज्य के पास कोई हिसाब नहीं है। राज्य इसका हिसाब स्पष्ट करे तभी आगे अनाज वितरण होगा। इस आशय की खबर के बाद 21 अगस्त को प्रकाशित की गई थी। उसके बाद Jharkhand सरकार ने इस दिशा में केंद्र सरकार से लगातार पत्राचार कर समस्या के समाधान की दिशा में कदम बढ़ाया। मंत्री ने बताया है कि सार्वजनिक वितरण प्रणाली के दुकानदारों की लापरवाही से लाभुकों के बीच उचित ढंग से अनाज नहीं बंट पाता है। Jharkhand में दो माह में छियानवे सौ सड़सठ घरों में मिला डेंगू का लार्वा। Jharkhand में डेंगू और चिकुनगुनिया के प्रसार को देखते हुए डेंगू प्रभावित क्षेत्र का सर्वे किया जा रहा है। जुलाई और अगस्त में राज्य के एक लाख अड़तीस हज़ार नौ सौ घरों का सर्वे किया गया। जुलाई में सत्तर हज़ार एक सौ अड़सठ जबकि अगस्त में अड़सठ हज़ार सात सौ बत्तीस घरों का सर्वे हुआ। इनमें से नौ हज़ार छः सौ सड़सठ घरों में डेंगू का लार्वा पाया गया। बता दें, सबसे ज़्यादा जमशेदपुर में तीस हज़ार छः सौ उनतीस घरों का सर्वे हुआ, जिसमें चौबीस सौ पंद्रह घरों में लार्वा मिला है। Ranchi में तैंतीस सौ साठ घरों में जांच की गई, जिसमें चार सौ उनचास घरों में डेंगू का लार्वा मिला। वहीं देवघर में एक भी घर का सर्वे नहीं किया गया। जिन घरों में लार्वा मिला उन्हें चेतावनी देकर लार्वा नष्ट किया गया है। ईडी के समन को सीएम ने दी है चुनौती, 15 सितंबर को सुनवाई। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने जमीन घोटाला मामले में ईडी के समन को सर्वोच्च न्यायालय में चुनौती दी है। सुप्रीम कोर्ट में केस की सुनवाई 15 सितंबर को होने की उम्मीद है। बता दें, जमीन घोटाला मामले में ईडी के समन को मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी है। रिट पिटीशन दायर कर मुख्यमंत्री ने ईडी के अधिकार को चुनौती दी है। ईडी की ओर से 24 अगस्त को दोबारा समन जारी कर पूछताछ के लिए बुलाने के खिलाफ सीएम की ओर से 23 अगस्त को डायरी संख्या चौंतीस हज़ार छः सौ छियासी बाई दो हज़ार तेईस फाइल की गई थी। उसी आधार पर 24 अगस्त को रिट पिटीशन संख्या जीरो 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 तीन सात आठ बाई दो हज़ार तेईस रजिस्टर्ड हुआ था, जिसके बाद पिटीशन का वेरिफिकेशन ग्यारह सितंबर को हो चुका है। अब केस की संभावित तारीख 15 सितंबर तय हुई है।
गुमला में उग्रवादियों की धमकी के बाद शिक्षक ने बंद किया स्कूल आना। गुमला के घाघरा प्रखंड की सरांगो पंचायत स्थित जमगई प्रावी के शिक्षक को उग्रवादियों ने जान से मारने की धमकी दी है, जिससे शिक्षक डर से स्कूल आना बंद कर दिया है। इससे महीनों से बच्चों की पढ़ाई बाधित है। पढ़ाई बाधित होने से ग्रामीणों में आक्रोश है। ग्रामीणों ने कहा है कि पढ़ाई नहीं होने पर बच्चे पूरा दिन खेलते रहते हैं। अगर यही व्यवस्था रही तो स्कूल में ताला बंद की जाएगी। इधर शिक्षक कृष्णा लोहरा ने कहा है कि मुझे धमकी मिली है कि स्कूल आओगे तो जान से मार देंगे। डर से मैं विद्यालय नहीं जा रहा हूं। मैंने शिक्षा विभाग को लिखित जानकारी दे दी है। Jharkhand में अक्टूबर में होंगे पंचायत चुनाव। राज्य के मुख्य निर्वाचन आयुक्त डीके तिवारी ने सभी उपायुक्तों को पत्र भेजकर अक्टूबर व नवंबर में चुनाव कराने को लेकर तैयारी करने का निर्देश जारी किया है। मुख्यालय द्वारा भेजे गए पत्र में 31 मई 2023 की अर्हता को आधार मानक मतदाता सूची तैयार करने को कहा है। इसके लिए सभी प्रखंड के प्रखंड विकास पदाधिकारियों को भेजा गया इस आदेश के बाद मतदाता सूची का विखंडन, मतदाता सूची का प्रकाशन का काम होगा। इसके बाद राज्य सरकार के निर्देश पर चुनाव हो जाएगा। बता दें, बोकारो जिले में 104 वार्ड सदस्यों की सीट खाली है। इनमें से कुछ स्थानों पर लोगों ने त्याग पत्र दे दिया है, इस वजह से स्थान रिक्त हैं। गिरिडीह से Ranchi के लिए इंटरसिटी एक्सप्रेस का उद्घाटन। मोदी सरकार ने गिरिडीह के लोगों को तोहफा दिया है। गिरिडीह से पहली दफा सीधी ट्रेन चली है। इस ट्रेन को केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री के साथ साथ स्थानीय सांसद और विधायक ने हरी झंडी दिखाकर रवाना किया है। बता दें, गिरिडीह जिले के वासियों को केंद्र की मोदी सरकार ने तोहफा दिया है। तोहफा गिरिडीह Ranchi इंटरसिटी एक्सप्रेस के तौर पर दी गई। मंगलवार को इस ट्रेन को केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री सह कोडरमा की सांसद अन्नपूर्णा देवी ने हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। इस कार्यक्रम में गिरिडीह सांसद चंद्र प्रकाश चौधरी, गिरिडीह विधायक सुदीप कुमार, बरही विधायक अमित यादव, जमुआ विधायक केदार हाजरा और गांडे विधायक सरफराज अहमद भी मौजूद थे। इससे पहले भारतीय रेल द्वारा एक कार्यक्रम का आयोजन हुआ, जिसमें वक्ताओं ने कई महत्वपूर्ण बातों से वहां मौजूद लोगों को अवगत करवाया। अवैध माइनिंग केस स्पेशल कोर्ट में बयान से मुकरा ईडी का गवाह। साहेबगंज के नींबू पहाड़ी में अवैध खनन के खिलाफ कंप्लेन करने वाला शख्स विजय हंसदा अपने बयान से मुकर गया है। उसको ईडी ने अपना गवाह बनाया था, लेकिन मंगलवार को Ranchi के prevention of money laundering act के स्पेशल कोर्ट में उसने यह कहने से इनकार कर दिया है कि उसे धमकी दी गई थी। ईडी के सूत्रों के मुताबिक बुधवार को भी कोर्ट में उसका बयान दर्ज होगा। सुनवाई के दौरान अवैध खनन का अभियुक्त बच्चू यादव भी कोर्ट में मौजूद था। वह फिलहाल जमानत पर है। बयान रिकॉर्ड कराने के दौरान उसने इस बात से इनकार कर दिया कि बच्चू यादव समेत अन्य का अवैध खनन से कोई कनेक्शन है और उसे धमकी मिली है।
Ranchi में है सबसे ज़्यादा साइबर क्रिमिनल का आतंक। Jharkhand में 100 में से हर 25वां व्यक्ति जो साइबर अपराधियों के द्वारा ठगी का शिकार होता है वह राजधानी Ranchi का होता है। आंकड़े बताते हैं कि पिछले पाँच साल में सबसे ज़्यादा ठगी की घटना को साइबर अपराधियों ने राजधानी में ही अंजाम दिया है। बता दें, साइबर अपराध पुलिस के सामने एक बड़ी चुनौती बनकर उभर रहा है। वैसे तो Jharkhand के चार जिले जामताड़ा, धनबाद, गिरिडीह और देवघर ही साइबर अपराध के लिए देश भर में बदनाम हैं, लेकिन आंकड़े बताते हैं कि राज्य में सबसे ज़्यादा साइबर अपराधियों के निशाने पर राजधानी वासी ही हैं। सीआईडी के आंकड़ों पर गौर करें तो सबसे ज़्यादा ठगी राजधानी में ही अंजाम दिए गए हैं। एसएसपी के सामने खुली थानेदारों की पोल, एंटी क्राइम चेकिंग के नाम पर खानापूर्ति। राजधानी की कानून व्यवस्था को ठीक करने के लिए नए एसएसपी चंदन कुमार सिन्हा सजग हैं। मंगलवार को पुलिसकर्मियों की कार्य प्रणाली की जांच करने खुद सिविल ड्रेस में Ranchi की सड़कों पर उतरे। इस दौरान काम में लापरवाही बरतने वालों को नोटिस भी दिया। बता दें, राजधानी में पुलिस की लापरवाही की वजह से छिनतई की वारदातें सामने आ रही है। वरीय अधिकारियों के आदेश को जूनियर अफसर और कर्मी लापरवाही भरे अंदाज में पूरा करते हैं। इस मामले का खुलासा Ranchi के सीनियर एसपी चंदन सिन्हा ने खुद किया है। सादे लिबाज में हेलमेट पहनकर सड़क पर उतर एसएसपी ने वाहन चेकिंग के दौरान बरती जाने वाली लापरवाही की पोल खोल दी है। टेट पास पारा शिक्षकों ने दी धमकी, कहा वेतनमान दे सरकार। वेतनमान की मांग को लेकर पिछले 22 अगस्त से अनिश्चितकालीन धरना पर बैठे राज्य के टेट पास पारा शिक्षकों ने मांगे नहीं माने जाने पर आत्मदाह की धमकी दी है। राजभवन के समीप मंगलवार को अनिश्चितकालीन धरना के बाईसवें दिन टेट पास पारा शिक्षकों ने सरकार को अविलंब मांगों को मानने की धमकी दी है। धरना पर बैठे पारा शिक्षकों ने Ranchi संवाददाता भुवन किशोर झा से खास बातचीत में सरकार पर नाराजगी जताते हुए कहा है कि अभी तक किसी भी अधिकारी की ओर से वार्ता के लिए पहल नहीं की गई। ऐसे में यदि सरकार हमारी मांग पूरी नहीं करती है तो सामूहिक रूप से टेट पास पारा शिक्षक आत्मदाह करने को मजबूर हो जाएंगे। पूजा सिंघल से परिजनों के मिलने पर ईडी सख्त। रिम्स के पेइंग वार्ड में इलाजरत निलंबित आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल की मुश्किलें बढ़ सकती है। मनी लॉन्ड्रिंग मामले में गिरफ्तार पूजा सिंघल को तबीयत खराब होने के बाद होटवार जेल से छह माह पहले रिम्स शिफ्ट किया गया था। उन्हें सीने में दर्द और चक्कर की समस्या थी। रिम्स के पेइंग वार्ड में वह खुलेआम परिजनों व आम लोगों से मुलाकात कर रही है। इस सूचना पर ईडी के अधिकारी मंगलवार को रिम्स पहुंचे। पूजा सिंघल ईडी की कैदी है। उन्हें मनरेगा घोटाला में मनी लॉन्ड्रिंग के तहत अनुसंधान के दौरान ईडी ने गत वर्ष 11 मई को गिरफ्तार किया था।
मौसम विभाग ने जारी किया अलर्ट। Jharkhand में मानसून एक बार फिर सक्रिय हो रहा है। बंगाल की खाड़ी में निम्न दबाव बनने के कारण चार दिनों तक बारिश होगी। इससे लेकर मौसम विभाग ने अलर्ट भी जारी कर दिया है। इस दौरान तीन से चार डिग्री अधिकतम तापमान में गिरावट भी रिकॉर्ड की जाएगी। कई जिलों में कहीं कहीं भारी बारिश होने की भी उम्मीद है। बता दें, आज और कल राज्य में कई स्थानों पर गर्जन के साथ हल्के से मध्य दर्जे की बारिश होने की संभावना है। इसके अलावा चौदह व पंद्रह सितंबर को राज्य में लगभग सभी स्थानों पर गर्जन के साथ हल्के से मध्य दर्जे की वर्षा होने की संभावना है। इस दौरान अधिकतम तापमान 27 डिग्री तक जा सकता है। नक्सलियों ने सुरक्षा बलों का सामान ले जा रहे ट्रैक्टर को उड़ाया। Jharkhand में पश्चिमी सिंहभूम जिले के कोल्हान जंगल में एक बार फिर से नक्सलियों ने अपने खूनी इरादों की झलक दिखाई है। जंगल में नक्सलियों द्वारा किए गए आईडी ब्लास्ट में दो लोग गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। कुछ देर बाद गंभीर घायल खलासी की मौत भी हो गई। बता दें, घायलों का सोनुआ के सरकारी अस्पताल में प्राथमिकी उपचार के बाद बेहतर इलाज के लिए चक्रधरपुर अनुमंडल अस्पताल रेफर कर दिया गया। ब्लास्ट में चालक बबलू बोदरा तीस वर्षीय और खलासी लोबो गोप बत्तीस वर्षीय को गंभीर चपेटें आई है। 2024 चुनाव में वोटिंग प्रतिशत बढ़ाने की तैयारी। Jharkhand के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने अपने कार्यालय स्थित सभागार में मंगलवार को राज्य के तेरह विभिन्न विधानसभा क्षेत्रों के निर्वाचन निबंधन पदाधिकारियों द्वारा चलाए जा रहे टर्न आउट इम्प्लीमेंटेशन प्लान की समीक्षा की। के रवि कुमार ने बताया है कि पिछले चुनाव में Jharkhand का मतदान प्रतिशत राष्ट्रीय मतदान प्रतिशत थोड़ा कम था। इसे बढ़ाने के लिए कार्य योजना तैयार कर काम करना होगा। उन्होंने निर्वाचन निबंधन पदाधिकारियों से कहा है कि अपने क्षेत्र में बूथ लेवल तक जाकर वहां के मतदान प्रतिशत कम होने के कारणों को जानें और योजना बनाकर उन्हें दूर करने का कार्य करें। चार माह बाद Ranchi में मिला कोरोना पॉजिटिव मरीज। Jharkhand में चार महीने के बाद कोरोना संक्रमण का मामला सामने आया है। संक्रमित मरीज धुरुआ थाना क्षेत्र के रहने वाला उनहत्तर वर्षीय वृद्ध है। उन्हें आरटीपीसीआर रिपोर्ट पॉजिटिव आने पर रिम्स के आइसोलेशन वार्ड में भर्ती कराया गया। मरीज की स्थिति फिलहाल स्थिर है। चिकित्सकों ने बताया है कि बुखार और सर्दी खांसी के बाद ऑक्सीजन सेचुरेशन में उतार चढ़ाव होने पर मरीज की आरटीपीसीआर जांच कराई गई थी, जिसमें रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। मरीज का मेडिसिन विभाग में डॉक्टर अजीत कुमार डुगडुग की देखरेख में इलाज चल रहा है। ज्ञात हो कि 15 मई को स्वास्थ्य विभाग ने कोरोना की अंतिम रिपोर्ट जारी की थी। इसके बाद डॉक्टरों ने भी कोरोना की जांच करनी बंद कर दी थी। मानकी मुंडा माझी परगनायत समेत अन्य को मिलेगा आवास। पूर्वी सिंहभूम के चाकुलिया स्थित कुरुकोचा में शहीदों की स्मृति में श्रद्धांजलि सभा सह परिसंपत्ति वितरण समारोह का आयोजन हुआ। इस मौके पर मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने मानकी मुंडा मांझी जोग, गोड़ेत, परगनैत आदि को आवास देने की घोषणा की है। वहीं इन लोगों के बीच बाइक का भी वितरण किया। सीएम ने कहा है कि देश की सुरक्षा की बात हो या जल, जंगल व जमीन और पर्यावरण को बचाने का, अन्याय और शोषण का विरोध हो या फिर अपने मान सम्मान और हक अधिकार की लड़ाई, Jharkhand के आदिवासी मूलवासी ना कभी झुके हैं और ना कभी रुके हैं। हर मोर्चे पर संघर्ष करते रहे हैं और आगे भी करते रहेंगे। उन्होंने कहा है कि इन्होंने कभी भी अपने वसूलों से समझौता नहीं किया। इतिहास गवाह है कि यहाँ के अनेकों वीरों ने समाज और देश की खातिर अपनी कुर्बानी दी है। हम सभी को अपने इन अमर शहीदों पर गर्व है। बाबूलाल मरांडी ने हेमंत सोरेन पर साधा निशाना। Jharkhand की हेमंत सोरेन की सरकार में लूट खसोट, चोरी, डकैती और हत्याएं बेधड़क हो रही है। बहु बेटियां सुरक्षित नहीं है, अपराधी बेखौफ घूम रहे हैं और जनता डरी हुई है। ये बातें पूर्व मुख्यमंत्री सह भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने कही है। बाबूलाल मरांडी संकल्प यात्रा कार्यक्रम के तहत मंगलवार को चतरा जिले के सिमरिया पहुंचे और विधानसभा स्तरीय जनसभा को संबोधित कर रहे थे। बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि सीओ बीडीओ से जनता पूछती है तो ऊपर देने की बात कहकर पल्ला झाड़ लेते हैं। उन्होंने कहा है कि इस सरकार में बिना पैसा का काम नहीं होता, चाहे वह ट्रांसफर पोस्टिंग की बात हो, गरीब जनता का पैसा लूटा जा रहा है। उन्होंने कहा है कि भ्रष्टाचारियों को जेल की सलाखों में भेजना है। गैरमजरुआ जमीन का मुआवजा किसानों को नहीं दिया जा रहा, जबकि केंद्र सरकार कोल फील्ड में इस जमीन का अपना पैसा मुआवजे के तहत लोगों को दे रही है। Jharkhand में महिलाओं के लिए सरकारी नौकरी का मौका। Jharkhand लेडीज सुपरवाइजर भर्ती 2023 के लिए ऑनलाइन आवेदन 26 सितंबर से शुरू होगा और 25 अक्टूबर की आधी रात को समाप्त होगा। नोटिफिकेशन के मुताबिक परीक्षा शुल्क जमा करने की आखिरी तारीख 27 अक्टूबर है। अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए परीक्षा शुल्क पचास रुपये, जबकि दिव्यांग अभ्यर्थियों से कोई शुल्क नहीं लिया जाएगा और सामान्य वर्ग के लिए सौ रुपये परीक्षा शुल्क है। बता दें, सामान्य श्रेणी की पोस्टिंग के लिए एक सौ सतासी सीटें, एसटी पदों के लिए 101, एससी के लिए 35, बीसी वन के लिए बयालीस, बीसी टू के लिए 35 और ईडब्ल्यूएस के लिए चौवालीस सीटें उपलब्ध है। वहीं पद पर चयन के लिए उम्मीदवारों को तीन पेपर देने होंगे। ये तीनों पेपर तीन शिफ्ट में आयोजित किए जाएंगे। इसमें भाषा, जनजातीय और क्षेत्रीय भाषाएं और तकनीकी विषय शामिल हैं। दिल्ली में इंडिया समन्वय समिति की बैठक में शामिल होंगे Cm Hemant. विपक्षी दलों के गठबंधन इंडिया की समन्वय समिति की बैठक बुधवार को नई दिल्ली में होगी। एनसीपी प्रमुख शरद पवार के आवास पर होने वाली इस बैठक में झामुमो के कार्यकारी अध्यक्ष और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन समिति के सदस्य के रूप में शामिल होंगे।
सीएम बुधवार सुबह दिल्ली के लिए रवाना होंगे। बैठक में लोकसभा चुनाव 2024 के मद्देनजर सीटें शेयरिंग, चुनाव रणनीति और उम्मीदवारों के नाम पर बातचीत होगी। भाजपा के खिलाफ 28 विपक्षी दलों के गठबंधन के समन्वय समिति के सदस्य मुख्य रूप से दिल्ली की बैठक में शामिल रहेंगे। इस दौरान 18 सितंबर से शुरू हो रहे संसद के विशेष सत्र को लेकर भी रणनीति बनाई जाएगी। शिबू सोरेन को आज मिल सकती है अस्पताल से छुट्टी। Jharkhand मुक्ति मोर्चा के प्रमुख शिबू सोरेन को बुधवार को अस्पताल से छुट्टी मिल सकती है। उन्हें सांस में तकलीफ और रक्तचाप की समस्या के बाद पिछले दिन दिल्ली के सर गंगाराम अस्पताल में भर्ती कराया गया था। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन भी उनके साथ अस्पताल गए थे। डॉक्टरों का कहना है कि फिलहाल उनकी तबीयत स्थिर है और बुधवार को उन्हें अस्पताल से भी छुट्टी मिल जाएगी। अस्पताल से प्राप्त जानकारी के मुताबिक शिबू सोरेन को रक्तचाप, सांस लेने और किडनी की बीमारी है। धन्यवाद।